News11 सच है तो दिखेगा।
स्वागत है आपका News11 Bharat में, आपके साथ मैं हूं शारिफ इब्राहिम। जल जंगल और जमीन की सियासत वाला झारखंड मुक्ति मोर्चा झारखंड में फिलहाल सियासत का सिरमौर है। झारखंड का अर्थ और गणित इसी जल जंगल और जमीन पर केंद्रित है। बीजेपी कहती है कि झारखंड अटल जी की देन है, पर एक सच तो यह भी है कि झारखंड आंदोलन की देन है और उसी आंदोलन की उपज है झारखंड मुक्ति मोर्चा। जल जंगल और जमीन शोषित हुई, पर झारखंड को मिला क्या? आज तक जिस विकास का ढिंडोरा पीटा गया, उस विकास का हासिल झारखंड और झारखंडियों के लिए क्या रहा? सरकार कह रही है कि खजाना खाली है और अब सरकार कह रही है कि जो हमारा अधिकार है वो हमें देना ही होगा।
रेलवे बिक रहा है, बीएसएनएल बिक रहा है, और भी तरह तरह का। अभी तो एलआईसी कल परसों बिका है, जहां पर लोग अपना पैसा सुरक्षित रखता था, अपना बाल बच्चों का भविष्य के लिए, भविष्य सुरक्षा करने के लिए उसके नाम पर पैसा जमा करता था, वो कंपनी को भी बेच दिया इन लोगों ने। सभी सरकारी कंपनियां बेच दी। और सरकारी कंपनियां बेचने का मतलब संविधान में जो यहाँ के आदिवासी, दलित, शोषित, पीड़ित लोगों को आरक्षण प्राप्त है वो स्वतः ही समाप्त हो जाएगा। लेकिन कोई बात नहीं, वो डाल डाल तो हम लोग ही पात पात। अगर उन लोगों ने ये काम बंद कर दिया है तो हम लोग भी कई काम करने जानते हैं। आरक्षण नहीं दोगे तो कोयला भी नहीं जाएगा, आरक्षण नहीं दोगे तो लोहा भी नहीं जाएगा, आरक्षण नहीं दोगे तो एक इंच जमीन भी नहीं देंगे।
इन शब्दों के साथ सीएम हेमंत सोरेन की चुनौती धनबाद से दिल्ली तक पहुंची। उन्होंने धनबाद से केंद्र सरकार के कान में झारखंड के हक की आवाज बुलंद की। साफ-साफ कहा कि झारखंड यहां के आदिवासियों, दलितों, पिछड़ों का है और अगर कोई उनका हक मारेगा तो झारखंड भी चुप नहीं बैठेगा। यह आवाज सिर्फ धनबाद से ही नहीं उठी, आज ट्विटर पर भी सीएम हेमंत सोरेन ने यही संदेश फिर से दोहराया। भले प्लेटफॉर्म अलग था, पर संदेश साफ था और स्पष्ट था।
की बात हो, चाहे पियून की नौकरी की बात हो, चाहे बीडीओ, सीओ, दरोगा की नौकरी की बात हो, चाहे नर्स की नौकरी की बात हो, चाहे आंगनबाड़ी सेविका, सहायिका, पंचायत सेवक, रोजगार सेवक, अनेकों लोगों को उनका हक अधिकार के लिए भी एक संघर्ष करना पड़ेगा। और वो संघर्ष इस तरीके से करना पड़ेगा कि अब आप लोगों को भी राज्य में जहां भी कोई गड़बड़ी हो रहा हो वहां पर उसका पुरजोर विरोध करना पड़ेगा, ताकि आपका हक अधिकार कोई छीन ना सके।
अब जब एक्शन था तो रिएक्शन भी वांछित था, तो रिएक्शन आया भी, बीजेपी की तरफ से भी और आजसू की तरफ से भी।
आरक्षण किसने रोका, कहाँ रोका, ये आज तक मुझे समझ में नहीं आ रहा है। और यदि वो बात कर रहे हैं सरकारी कंपनियों को बेचने की, तो जिन कंपनियों में लगातार घाटा हो रहा है वो घाटा कौन भर रहा है? जनता भर रही है, गरीब जनता भर रही है। अब सरकार के सामने प्रश्न ये है, ये उनको निर्णय लेना है, वो अपनी जनता को टैक्स के माध्यम से जो पैसा आता है उससे उनको बिजली देना चाहते हैं या फिर इन घाटे वाले उद्योगों में पैसा लगाना चाहते हैं।
भावना को मैं समझ सकता हूँ। झारखंड के हित के लिए, जो वहाँ के विकास के लिए, वहाँ के विकास का स्वरूप के लिए जो वह जो सोच रहे हैं, यह अच्छी बात है। लेकिन एक होती है भावनाएं और दूसरी होती है योजनाएं। तो भावना उनकी ठीक है, लेकिन इनकी उस प्रकार से योजना हो तभी जाकर के इस प्रकार की बातें कहने के अधिकारी हो सकते हैं।
एक राष्ट्र हित के का बयान नहीं, उनका बयान है, आक्रोशित बयान है, इस तरह का बयान उन्हें नहीं देना चाहिए।
झारखंड के खनिज से पूरा देश चलता है, बढ़ता है, रोशन भी होता है, पर आज तक उसी झारखंड के वासी और वही झारखंड सिर्फ छले ही गए। इसका जिम्मेदार कौन रहा ये तय तो आप करें, पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का बयान एक बार फिर जेएमएम की जल, जंगल और जमीन की वो राजनीतिक याद दिला रहा है जिसकी नींव गुरुजी ने रखी। Bureau report, News11 Bharat.
तो झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने चुनौती दी है और उस चुनौती का जवाब दिल्ली से आ रहा है और कहीं ना कहीं सियासत इस मुद्दे पर गर्म होने लगी है। इस मसले पर चर्चा करने के लिए हमारे स्टूडियो में हमारे साथ दो खास मेहमान हैं। हमारे साथ जेएमएम के वरिष्ठ नेता विनोद पांडे जी हैं और हमारे साथ बीजेपी के डॉक्टर मनोज कुमार हैं। मनोज जी, पहले रुख आपका करेंगे क्योंकि जिस तरह से हेमंत सोरेन ने चुनौती दी है, हुंकार भरी एक तरह से कहा जाए तो रिएक्शंस बीजेपी की तरफ से आ रहे, विपक्ष की तरफ से आ रहे। आपका फर्स्ट रिएक्शन क्या, आपने पूरी रिपोर्ट देखी?
देखिए, एज ए मुख्यमंत्री इस तरह का बयान देना हमको नहीं लगता है कि शोभनीय है। इस तरह का बयान इतने इतने बड़े जिम्मेवार पद पे हैं, मुख्यमंत्री हैं, इस तरह से थ्रेट करना हमको नहीं लगता है कि उचित है।
मनोज जी, अगर इसको इस रूप में देखें कि ये जनता की जो झारखंडी है, क्योंकि झारखंडियों की पहली बार सरकार आई है जैसा कहा जा रहा है, तो उनके हित में अगर
इसके पहले सरकार हेमंत जी मुख्यमंत्री नहीं थे क्या?
नहीं, पूर्ण बहुमत की पूर्ण पूर्ण बहुमत की सरकार पहली बार आई है, आप लोगों के साथ उन्होंने मिलकर सरकार बनाई थी, तो उनको उनके अगर जो मांगे हैं, जो घोषणा पत्र में भी था जेएमएम के नौकरी को लेकर, पलायन रोकने को लेकर, अगर उसको लेकर हेमंत सोरेन ने यह बयान दिया है उस जनता के लिए, उस झारखंडी के लिए जिसकी सरकार है, तो ये गलत है क्या?
इसके पहले गुरुजी आदरणीय गुरुजी मुख्यमंत्री नहीं थे क्या? देखिए, आवेश में बयान देना ये दूसरी बात है।
हम्म।
अगर राजहित में बोल रहे हैं तो करके दिखाएं उनको। तो झारखंड की जनता ने मौका दिया है, अच्छी मौका दिया है उनको, पूर्ण बहुमत से उनकी सरकार है, अभी वो मौका मिला है तो मौका को अच्छे तरीके से उपयोग करें, एज ए मुख्यमंत्री काम करें गरीबों के लिए, जो काम नहीं हुआ वो काम करके दिखाएं।
हम्म।
इस तरह से थ्रेट करना कि हम ये नहीं जाने देंगे, वो नहीं जाने, कहीं से वाजिब नहीं लगता है। जो डिमांड है आप एकदम सही पटल पे उस डिमांड को आप रखें, वो डिमांड पूरा होगा। और केंद्र सरकार और राज्य सरकार के अलग अलग नीति और सिद्धांत जरूर हैं, सरकार अलग अलग जरूर है, लेकिन केंद्र सरकार इस तरह से कहीं कोई बात नहीं है कि भेदभाव कर रही है, ऐसी कोई नीति नहीं है।
हम्म।
इसलिए इस तरह की।
विनोद जी, आपका रुख करेंगे। जितनी आसानी से डॉक्टर मनोज साहब कह रहे हैं कि सही पटल पर रखिए, बात होगी, भेदभाव नहीं करेगी, क्या आपको लगता है इतना आसान है?
देखिए, सबसे बड़ी बात है कि माननीय मुख्यमंत्री की जो भावना है वही भावना पार्टी की है और बहुत स्पष्ट शब्दों में उन्होंने कहा कि हमारे राज्य से कोयला जाता है, पूरा देश उससे रोशन होता है, पूरा देश का उद्योग धंधा उस कोयले से चलता है।
हम्म हम्म।
हमारे यहाँ से जो खनिज संपदा जाता है उस खनिज संपदा से पूरे देश में लोग अपने उद्योग को चलाते हैं और उससे अन्य राज्य लाभान्वित होते हैं।
हम्म हम्म हम्म
तो अगर हमको उसका हक अधिकार नहीं मिलेगा तो हम कहीं ना कहीं उसको बाधित करेंगे ताकि हमारी बात सुनी जाए, हमारा जो हिस्सा है, हमारा जो हक है, हमारा जो अधिकार है, वो हमको मिलना चाहिए।
हम्म।
और ये बातें इसलिए आई कि कहीं ना कहीं हम उसके केंद्र के जो हिस्से हमको प्राप्त होते हैं उसमें कहीं ना कहीं हम कमी पा रहे हैं, वो हिस्सा हमको नहीं मिल पा रहा है।
हम्म हम्म
और भारतीय जनता पार्टी के जो प्रवक्ता यहाँ बैठे हुए हैं मनोज जी, उन्होंने जो बातें कही, मुख्यमंत्री पे आरोप लगाने के बजाय अपने गिरेबान में आप झांक करके देखिए कि आज राज्य की वित्तीय स्थिति क्या है और किस वित्तीय स्थिति को आपने सौंपा है इस सरकार को।
हम्म।
आज सरकार मजबूर है श्वेत पत्र लाने के लिए, सरकार को सैलरी देने का पैसा नहीं है, सरकार ने बहुत से काम को अभी रोकने का भी काम किया है, इसलिए कि अपने कर्मचारियों को हम पैसा नहीं दे पा रहे।
हम्म हम्म।
तो ये स्थिति जो बनी हुई है, ये किसके चलते? कि पाँच सालों में इन्होंने जो कर्म किया है, जो कृत्य किया है, उसका खामियाजा इस राज्य के सारे लोग भोग रहे हैं। और उन्होंने तो कहा कि जनता ने हमें जनादेश दिया है और मैं जनता के सामने ये बात कह रहा हूँ कि अगर हमारा हक अधिकार नहीं मिलेगा तो हम कोयला और खनिज संपदा नहीं जाने देंगे।
हम्म
और आज मैं भी यहाँ कह रहा हूँ डंके की चोट पर कि ऐसी परिस्थिति बनेगी तो इस राज्य से खनिज संपदा नहीं जाएगा।
हम्म। मनोज जी जो विनोद जी ने कहा बहुत प्रैक्टिकल बात है। 40 परसेंट मिनरल है देश का झारखंड में, उसका उत्खनन होता है, दूसरे राज्य देश पूरा लाभान्वित हो रहा है और होना भी चाहिए देश में। झारखंड से अगर हम कुछ एड्रेस कर सकें देश की समस्याओं को तो वो होना चाहिए, मगर इन रिटर्न झारखंड को जी
नहीं, हम भागीदारी निभा रहे हैं, लेकिन उसका जो हिस्सा होना चाहिए, उसका जो हक अधिकार है, वो हमको मिलना चाहिए।
रिटर्न रिटर्न जी हाँ हाँ जाहिर तौर पर जाहिर तौर पर मनोज जी इस हाँ
ना, निश्चित रूप से मिलना चाहिए। सबसे पहले तो मैं यह बता दूँ कि विनोद जी ने जो कहा कि आरोप लगा, मैं आरोप कहाँ लगाया?
हम्म
उन्होंने मुख्यमंत्री जी ने जो कहा उस पर हमने आरोप नहीं लगाया।
नहीं, आपने कहा कि आपने कहा कि मुख्यमंत्री जी ऐसे पद पर हैं, वो थ्रेट कर रहे हैं, थ्रेट नहीं कर रहे हैं, आपको आगाह कर रहे हैं।
हाँ, उनको इस तरह थ्रेट कर रहे हैं कि रोक देंगे। अच्छा, दूसरी बात कि जब से भारतीय जनता पार्टी की सरकार कब तक बना, पाँच छह साल आप बोल लीजिए।
और उन्होंने ये भी कहा, उन्होंने ये भी कहा कि वैसी कंपनियाँ जो सरकार के अंडरटेकिंग में चल रही है, वैसी कंपनियों को सरकार बेचने का काम कर रही है।
हम्म हम्म
आप बताइए कि एलआईसी घाटे में चल रहा है, आप बताइए कि आईडीबीआई घाटे में चल रहा है, आप बताइए कि ओएनजीसी घाटे में चल रहा है। आपके एक सांसद का मैं बयान सुन रहा था, उन्होंने कहा कि जो कंपनियाँ घाटे में चल रही है, जो संस्थान घाटे में चल रहा है, उसको सरकार बेचने का काम कर रही है।
हम्म हम्म।
मैं तो कहता हूँ कि इस देश का प्रधानमंत्री उस नालायक बेटे की तरह है जो अपने बाप दादा की संपत्ति को बेच करके ऐश करता है।
मनोज जी प्रैक्टिकल बात जो महेश पोद्दार साहब ने कहा था उसी की उसी का जवाब दे रहे हैं विनोद जी।
निश्चित
देखिए, जो कंपनी बेचने की बात हो रही है, जाहिर तौर पर कंपनी अगर बिकेंगी, प्राइवेटाइजेशन होगा, एफडीआई आएगी तो
सबसे पहली बात कि अभी आरक्षण समाप्त कहाँ हुआ?
तो आरक्षण समाप्त होंगे,
जी
आरक्षण समाप्त करने की कहीं बात तो हुई नहीं,
आरक्षण समाप्त होंगे।
हम्म
अभी कहीं चर्चा में भी नहीं आया कि
मैं आपको बता दूँ कि उसी से आरक्षण समाप्त होगा। और
नहीं, वो प्रोसेस
आरक्षण कहाँ समाप्त होगा।
सरकार की
वो प्रोसेस तो आरक्षण समाप्त करेगा मनोज जी।
आरक्षण कहाँ?
सरकार की जो नियत है
प्राइवेट
अरे अभी छह कंपनियां बंद हो रहा, अभी तो बंद हुई नहीं, बेची नहीं गई है,
वो नियत स्पष्ट है कि कंपनियों को प्राइवेटाइज करके
हम्म
इस तरह की कहीं कोई बात नहीं है।
और आरक्षण को समाप्त कर दिया जाए,
नहीं, आपके आपके राज्यसभा सांसद ही कह रहे हैं कि वो कंपनियाँ लॉस में चल रही हैं तो वो बंद होंगी।
इसलिए बेचा जा रहा है। और
निश्चित रूप से अब
हाँ,
बताएँ कि कंपनियाँ लॉस में है।
जो बोल रहे हैं,
तो उसको रिवाइव रिवाइव करने की कोशिश क्यों नहीं किया जाता?
कैसे रिवाइव होगा सलाह दे, जो लोग अभी विरोध कर रहे हैं
हम्म हम्म
देश के प्रधानमंत्री सलाह सुनने
हम्म
सलाह दे।
के लिए तैयार नहीं है, बिल्कुल नहीं।
नहीं, ऐसा नहीं है। देश के प्रधानमंत्री सारे लोगों की सलाह सुनते हैं, सारे लोगों की कैसे समय तो मिला आपको, माननीय मुख्यमंत्री जी मुलाकात किए, कैसे समय नहीं मिले?
पचास बार हम लोगों ने समय मांगा, उसके बावजूद समय उनके द्वारा नहीं दिया जाता है। अरे माननीय मुख्यमंत्री जी तो अभी जाके मुलाकात के, इसके पहले मैं खुद गया हूँ, माननीय नेता प्रतिपक्ष के साथ गया हूँ, माननीय गुरु जी के साथ गया हूँ।
समय मिला। इसके पहले किसकी सरकार थी? आप अगर याद करें तो छह साल पहले किसकी सरकार थी?
कांग्रेस की सरकार थी, उस समय आप लोगों ने क्यों ये डिमांड नहीं किया कि आपको रॉयल्टी नहीं मिल रहा है?
लगातार हम लोगों ने राष्ट्रपति से मिलने का काम किया। भूमि अधिग्रहण के मामले में हम लोग गए, आरक्षण के मामले में गए, लेकिन कभी भी प्रधानमंत्री ने समय देने का काम नहीं किया।
कांग्रेस की सरकार में क्यों नहीं मिला? आरक्षण कहीं समाप्त नहीं हुआ, बल्कि भारतीय जनता पार्टी ने स्वर्णों को 10 परसेंट आरक्षण देने का काम किया।
मनोज जी मनोज जी, आप इस राज्य में हैं, आप इस राज्य के हित की बात कीजिए।
नहीं, आप
आप
निश्चित रूप से
आप इस बात
अगर इस तरह की
मैं हित
से इत्तेफाक रखते हैं
बात करेंगे,
का ही बात करता हूँ,
मनोज जी? अगर अगर प्राइवेटाइजेशन होगा, अगर निजीकरण होगा तो यहाँ के जो युवक युवती हैं जो उनको रोजगार डिजर्व करते हैं, झारखंडी है, वो रोजगार रोजी रोजगार से हाथ धो लेंगे।
आपको मालूम नहीं है।
इस बात को आप, इस बात की
नहीं नहीं, मुझे एक बात मनोज जी बता दें कि अगर कंपनियों को हम प्राइवेटाइज करेंगे तो ये आरक्षण समाप्त होगा या नहीं होगा?
जी हम्म हाँ, ये यही सवाल है मनोज जी।
सीधा बात है। अगर हम प्राइवेट कम, अरे
लेकिन हो कहाँ रहा है अभी तो बात आ नहीं रही, अभी तो हुआ नहीं है कहीं।
नहीं, आपके तो आपके सांसद ही कह रहे हैं आपके।
मनोज जी, उस दिशा में,
हाँ, वो कह रहा है, कह रहा है
जी जी
उस दिशा में प्रक्रिया चल रही है, वो प्रक्रियाधीन है।
क्या कि अगर उस तरह के घाटा में जब कोई भी कंपनी आएगी तो उसको हम लोग विचार कर रहे हैं, उसको
हाँ हाँ,
अरे वो प्रक्रियाधीन है,
करेंगे।
जाहिर तौर पर आ, तो महत्वपूर्ण चर्चा है ये, जिस तरह से मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है और उसकी उसको लेकर सियासत भी तेज हो गई है।
वो प्रक्रिया में है।
बीजेपी की तरफ से लगातार बयान भी आ रहे हैं कि मुख्यमंत्री को इस तरह के बयान देने से बचना चाहिए। हालाँकि अगर कहा जाए कि झारखंडी हित में, झारखंडी के नफ्स को समझते हुए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने यह कहा है तो कहीं से गलत नहीं है। ये चर्चा जारी रहेगी। हमारे दो खास मेहमान हमारे साथ जुड़े हुए हैं, आगे भी हमारे साथ मेहमान जुड़ेंगे, हमारे सहयोगी भी हमारे साथ जुड़ेंगे, मगर वक्त एक छोटे से ब्रेक का, हम जल्द हाजिर होते हैं। स्वागत है आप सभी का ब्रेक के बाद। तो जो दर्शक अभी भी हमारे साथ जुड़े हैं उनको बता दें कि इस महत्वपूर्ण डिबेट में हम बात कर रहे हैं। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने एक बयान दिया है। बयान किस लिए दिया ये भी बताते हैं। जो निजीकरण हो रहा है कंपनीज का, उसको लेकर हेमंत सोरेन ने बयान दिया है कि अगर रिजर्वेशन समाप्त होता है, निजीकरण होता है, तो वो यहाँ से जो मिनरल्स है वो किसी भी सूरत में नहीं ले जाने देंगे और जमीन भी नहीं देंगे केंद्र सरकार को। और इस महत्वपूर्ण चर्चा में हमारे साथ जुड़े हुए जेएमएम के वरिष्ठ नेता विनोद पांडे जी और बीजेपी के प्रवक्ता डॉक्टर मनोज कुमार। और हमारे सही अभी हमारे साथ स्टूडियो में एक नए मेहमान भी जुड़ेंगे, तब तक हम अपने सहयोगी राजेश जी के पास चलते हैं। राजेश जी, जिस तरह से चर्चा हो रही है, आप चर्चा सुन भी रहे होंगे, आरोप प्रत्यारोप का दौर चल रहा है, किस रूप में आप देखते हैं जिस तरह से हेमंत सोरेन ने बयान दिया है, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने बयान दिया है, उसके बाद बीजेपी की तरफ से जो रिएक्शन आ रहे हैं, किस रूप में आप देख रहे हैं इसको?
बीजेपी का रिएक्शंस क्या है तो वहाँ पे हमारे प्रवक्ता हैं आपके सामने, वही दे सकते हैं, बेहतर होगा कि वही उन्हीं के मुँह से सुने।
हम्म
लेकिन आमतौर पे जो बातें हेमंत जी ने कल कही है, मैं भी उन्हें सुन रहा था और बिल्कुल उन्होंने जायज बात कही है।
हम्म
झारखंड की ये त्रासदी रही है और मुझे याद है कि जब वह चौदह महीने के शासन काल में थे उस समय भी उनका ये मानना था कि यहाँ की जो खनिज संपदा है वो झारखंड के लोगों के लिए अभिशाप है।
हम्म
देखिए, खनिज संपदा ठीक है कि जो कानून है बने हैं, कोल बियरिंग एक्ट है, उसके हिसाब से केंद्र सरकार का की यह मिल्कियत होती है, उसके खनन अधिकार होते हैं, लेकिन यह भी उसमें शर्त है कि वहाँ के जो रहने वाले हैं, जमीन के मालिक हैं या बासिंदे हैं, उनका समग्र विकास होगा, उनके स्वास्थ्य का ध्यान रखा जाएगा और जो इकोनॉमिक है उस उसका रोटेशन वहाँ पर होगा, यानी जो खनन कार्यों से जो पैसे आएंगे उसका वहाँ पर भी एक हिस्सा रोटेट करेगा, चाहे वो सीएसआर के रूप में हो या फिर अन्य गतिविधियों के रूप में।
हम्म हम्म हम्म
बिल्कुल ये जायज है। मैं कोयला क्षेत्र धनबाद में वर्षों तक काम करता रहा हूँ, वहाँ के लोगों का स्वास्थ्य देखा है और जिस प्रकार से संकट में वो काम करते हैं उस हिसाब से उन्हें जो भी मिलता है वो अलग विषय है, लेकिन ये जरूरी है कि जिस प्रकार से झारखंड में का कोयला दूसरे राज्यों में जाकर बिजली घरों के माध्यम से रोशनी उत्पन्न करता है, वो स्थिति झारखंड में नहीं है। झारखंड को ये बिल्कुल।
जी, जाहिर तौर पर राजेश जी, हर झारखंडी का यही कंसर्न रहा है कि बदले में इन रिटर्न हमें क्या मिलता है, पॉल्यूशन मिलता है, नौकरियां नहीं है, पलायन होती, मानव तस्करी, तमाम तरह की समस्याएं झारखंड में देखने को मिल रही है, मगर बदले में कुछ फायदा नहीं दिख रहा है। हम वापस स्टूडियो का रुख करेंगे। स्टूडियो में हमारे साथ बीजेपी प्रदेश के कार्यकारी अध्यक्ष राजेश ठाकुर जी भी जुड़े हुए हैं, उनका आ, उनका स्वागत करेंगे इस डिबेट में। विनोद जी, ब्रेक में जाने से पहले आप आ, कुछ कहना चाह रहे थे।
देखिए, एक बात तो मैं स्पष्ट कर दूं कि झारखंड मुक्ति मोर्चा का गठन इस राज्य में जल जंगल जमीन की रक्षा को लेकर के किया गया था, विस्थापन और पलायन को रोकने के लिए किया गया था, और उसके बाद लोगों के हक अधिकार की बात, लोगों के हक अधिकार की लड़ाई झारखंड मुक्ति मोर्चा के द्वारा लड़ी गई और झारखंड अलग राज्य के आंदोलन को माननीय गुरुजी के नेतृत्व में जो धार दिया गया उसका परिणाम झारखंड अलग राज्य है।
हम्म हम्म हम्म
और आज हम झारखंड अलग राज्य में रह रहे हैं। राज्य को बने हुए कितने साल हो गए ये बताने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन उस बीच चाहे जितनी भी सरकारें आई उनके द्वारा क्या काम किया गया, किस तरह से काम किया गया, ये भी आप लोगों ने देखा, पूरे राज्य की जनता ने देखा।
हम्म
हम लोग भी सत्ता शासन में रहे, लेकिन उस समय की चर्चा आप आम लोगों के मुंह से सुनिएगा, मैं अपने तरफ से कुछ नहीं कहना चाहूंगा।
हम्म जाहिर तौर
दूसरी तरफ अब हमको जनता ने जो जनादेश दिया है उस जनादेश के कई मायने हैं <clears throat> और वो जनादेश बिल्कुल स्पष्ट है कि राज्य में हेमंत सोरेन जी के चेहरे को लोगों ने महत्व दिया, हेमंत सोरेन जी के चेहरे को लोगों ने अपनाया और उनको राज्य के मुख्यमंत्री के तौर पर हम लोग पेश किया और आज वो राज्य के मुख्यमंत्री हैं।
हम्म हम्म
तो उनसे और झारखंड मुक्ति मोर्चा से, गठबंधन से लोगों को काफी उम्मीदें हैं और उस उम्मीद को पूरा करना हमारे लिए चुनौती है।
हम्म
लेकिन राज्य की जो आर्थिक स्थिति है वो पूरे अब राज्यवासियों को हम लोगों को बताना है कि क्या राज्य की आर्थिक स्थिति है और किस तरह से भारतीय जनता पार्टी ने पांच साल के अंदर में इस राज्य के आर्थिक स्थिति का दोहन किया है कि आज हमको कर्मचारियों को देने के लिए पैसा तक नहीं है, योजना का जो भुगतान होता है उसके लिए पैसा नहीं है। और राज्य के विकास की बात झारखंड मुक्ति मोर्चा करती है, मुख्यमंत्री करते हैं, राज्य में जो हमारी हिस्सेदारी है, जो हमारा हक है, अधिकार है, उसकी बात करते हैं।
हम्म
तो भारतीय जनता पार्टी के कई एक सांसद उस पर अपनी प्रतिक्रिया दे रहे हैं। जो भारतीय जनता पार्टी के पक्ष रखने के लिए इस स्टूडियो में बैठे उनकी प्रतिक्रिया आ रही है और वो भी प्रतिक्रिया ऐसी कि मुख्यमंत्री को थ्रेटनिंग नहीं देना चाहिए।
हम्म
हम अपने हक अधिकार की अगर बात करते हैं, हम अपने हिस्सेदारी की बात करते हैं, हम अपने विकास की बात करते हैं, तो इनको वो थ्रेटनिंग लगता है। यह भारतीय जनता पार्टी की नीति है।
राजेश जी, हमारे साथ राजेश जी जुड़े हैं। जी, आप जब आए नहीं थे तो चर्चा हो रही थी महेश पोद्दार और समीर उरांव का हमने बयान चलाया यहाँ पर। उन्होंने साफ तौर से कहा है कि वैसी कंपनियां बंद हो रही हैं या निजीकरण उन कंपनियों का रहा है जो चल नहीं पा रही हैं, जो अपने पैरों पर खड़ी नहीं हो पा रही। हालांकि डॉक्टर मनोज जो है वो इस बात से इत्तेफाक नहीं रहते, उनका कहना है कि ऐसी कोई बात नहीं है। हालांकि उनके पार्टी के सांसद ये कह रहे हैं कि ऐसा हो रहा है, इन प्रोसेस है। किस रूप में आप देखते हैं मुख्यमंत्री ने जो बयान दिया है, कितना जस्टिफाई उसको कर पा रहे हैं आप?
देखिए, मुख्यमंत्री जी का बयान बिल्कुल स्वागत योग्य है। आप अगर देखेंगे और जिस तरह से ठीक है ये उन्होंने कहा है साफ शब्दों में, और ये साफ शब्दों में कहना भी चाहिए क्योंकि भारत जिस संविधान और संघीय ढांचा के तहत है, मुख्यमंत्री को अपनी बात रखने का पूरा अधिकार है और उनके चेहरे पर लोगों ने सत्ता तक उनको सत्ता देने का, सौंपने का काम किया है, तो निश्चित रूप से उनको राज्य के लोगों के प्रति चिंता है।
हम्म हम्म हम्म
और इस चिंता में ये बात सही है कि कोयला सारा हमारा होगा और हमारे यहाँ उसका कोई फैसिलिटी नहीं, हमारे यहाँ उसके उसका दंश विस्थापन के रूप में झेलना पड़ रहा है और बाकी चीजें हो रही है।
हम्म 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 जी।
सिर्फ इतना ही नहीं हो रहा है। देखिए, अभी मुख्यमंत्री जी बहुत आगे तक जाएंगे, अभी तो सिर्फ उन्होंने शुरुआत कही है।
हम्म हम्म
ये सिर्फ मामला इसका नहीं है कि वो लेकर के किस तरह से लूटा जा रहा है, किस तरह से ऑक्शन करके और किस तरह से सीसीएल जिन कंपनियों को कोयला देने का काम कर रही है, किस तरह से वो कोयले का अवैध उत्खनन कर रहे हैं। हम एक दो दिनों में जाकर के मुख्यमंत्री जी को इस बात से अवगत कराएंगे कि किस तरह से बालूमाथ के इलाके में जो आम्रपाली का इलाका, जो कोल का इलाका है, मगध कोल का इलाका है, इन सब जगहों में किस तरह राज्य सरकार की मिली भगत से लूट हो रही है वो बताया जाएगा।
हम्म हम्म
क्योंकि देखिए, लगातार जिस तरह से एक तो मसला है कि आप कोयला हमारा बाहर जा रहा है, वो वैध तरीके से जा रहा है, उसमें भी हमारा अधिकार हमको नहीं मिल पा रहा है, और अवैध तरीके से जो जा रहा है उस पर बहुत चिंतन करने की जरूरत है।
हम्म हम्म
लगातार जिस तरह की खबरें आई हैं और अगर इसकी जांच की जाएगी तो पता चलेगा जिस नक्सली एरिया का हवाला दे करके डीएसपी जाना नहीं चाहते हैं, वहां पुलिस अधिकारी जाना नहीं चाहते हैं, उन इलाकों को इतना बढ़िया कर दिया गया कि वहां भी लोग पैसे दे करके तबादला करा के जाते थे, और आज वही लोग जो इस सरकार में आ, किसी न किसी तरह से तबादला करा के गए थे, वो हमारे दरवाजा खटखटा रहे हैं कि हमें थोड़ा और अवसर दीजिए, हम ताकि लूटपाट में शामिल रहे और जो हिस्सा हम पिछली सरकार को देते थे वो हिस्सा आपको देने का काम करेंगे।
हम्म
ये सच्चाई है, आप किसी से भी पता कर लीजिए उन इलाकों में क्या हो रहा है और किस तरह से ट्रकें पार कराई जा रही है।
हम्म
तो एक तो मुद्दा यह है कि केंद्र सरकार जिस तरह से मनमानी करती है उसका एक अलग मामला है। दूसरा मामला यह है कि राज्य सरकार और केंद्र सरकार जो डबल इंजन की सरकार कही जाती थी, वो किस तरह से डबल इंजन लगा करके और कोयले को ढोने का काम कर रही है, उसका भी पूरा अभी पर्दाफाश किया जाएगा। अभी उन्होंने सिर्फ बयान दिया है, काम होने दीजिए, देखिएगा कितने लोग जेल के सलाखों के पीछे होंगे।
डॉक्टर मनोज जी, अब जिस तरह से राजेश जी ने बोला और डिबेट की जब हमने शुरुआत की थी तो आपने मुख्यमंत्री के बयान से आपत्ति जताई थी, उनको इस तरह से बयान नहीं देना चाहिए। पर राजेश जी ने स्पष्ट शब्दों में कहा है कि जब बात निकली है तो दूर तलक जाएगी, आगे वो अवगत भी कराएंगे मुख्यमंत्री को, और एसीबी और हाईकोर्ट के दरवाजे तक भी मामले पहुंच गए हैं। मनोज जी, इन तमाम मसलों पर आपसे जवाब लेंगे जब ब्रेक से हम वापस लौटेंगे। जल्द हाजिर होते हैं हम। स्वागत है आप सभी का ब्रेक के बाद। तो ब्रेक में जाने से पहले हमने डॉक्टर मनोज से एक सवाल पूछा था, जिस तरह से राजेश जी ने बोला था कि बातें निकली हैं तो दूर तलक जाएंगी। मनोज जी, अब रास्ते आसान नहीं दिख रहे हैं, एसीबी तक का मामला पहुंच चुका है, झारखंड हाईकोर्ट में जनहित याचिका दायर हो चुकी है। अब हेमंत सोरेन खुलकर सामने आ गए हैं कि जब तक उनको उनका अधिकार नहीं मिलेगा यहां से केंद्र को किसी भी तरह की मदद नहीं मिलेगी। किस रूप में आप
अधिकार किसने छीना, कौन छीन रहा है?
हम्म
जिस तरह से अभी राजेश जी ने कहा कि वहाँ खनन हो रहा, वहाँ अवैध ढुलाई हो रही है।
हम्म हम्म।
आप जांच करा लीजिए, आपकी सरकार है, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा, कौन कहाँ क्या कर रहा है।
हम्म।
और मैं जानना चाहता हूँ राजेश जी से कि केंद्र में कब से भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, उसके पहले क्या रॉयल्टी पूरी मिल रही थी क्या?
हम्म।
कितना परसेंट रॉयल्टी मिला? जब से भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी है उसके पहले देख लीजिए क्या हुआ चौदह के पहले।
तो हम्म
और जिस तरह से आरोप लगा रहे हैं कि मिली भगत से ये ट्रांसफर हो गया, वो ट्रांसफर हो गया, अरे आप जांच करवा लीजिए ना विनोद जी, नहीं नहीं आप जांच करवा लीजिए ना,
अरे मनोज जी आप ही बता दीजिए ना कि कितना मिलता था कितना मिल रहा, बता दीजिए आप।
अच्छा
अरे बता तो
आप तो कर रहे हैं ना, आपकी
अच्छा मनोज जी
दीजिए।
सरकार है, आप जांच करवा लीजिए।
मनोज जी, यूपीए की सरकार ने अगर नहीं दिया रॉयल्टी 2014 से पहले तो आप लोगों ने क्या दिया?
अरे मनोज जी जब चौदह की बात कर रहे हैं तो चौदह तक मनोज जी हम ही लोग के साथ थे। अभी नया नया आए हैं तो उनको ज्यादा अपनी सफाई देनी पड़ेगी और उस पार्टी के प्रति लॉयल्टी साबित करनी पड़ेगी इस तरह की बातें करके।
नहीं, इस तरह की बात नहीं है।
2014 2019 तक ये
जिस तरह से आप
नहीं नहीं मनोज जी, जो रॉयल्टी की बात आपने उठाई है, रॉयल्टी के क्या क्या डिफरेंसेस आए चौदह से पहले और चौदह के बाद झारखंड को?
कहाँ थे?
ये लोगों का कहना है कि भारतीय जनता पार्टी जो रॉयल्टी है चौदह परसेंट या का मुझे पूरा आंकड़ा नहीं है मालूम, चौदह परसेंट शायद अभी दे रही है और बीस परसेंट का डिमांड है जो अभी डिमांड कर रहे हैं माननीय मुख्यमंत्री जी।
हम्म जी जी हम्म हम्म हम्म
इसके पहले कितना मिलता था?
हम्म
अरे
इसके पहले आपकी सरकार थी, आपने क्यों नहीं मांगा?
हाँ? कहा?
आ, अरे यही तो मुख्यमंत्री जी अच्छा कर रहे हैं कि यहाँ की सरकार है वहां से मांग रहे हैं।
अरे गया है कैसे नहीं?
देखिए सबसे बड़ी बात है,
2000 से आपकी सरकार थी, आपने क्यों नहीं मांगा केंद्र सरकार से अगर नहीं मिला है तो?
अरे आप, आप विपक्ष में थे ना, आप विपक्ष में थे ना, आप क्या किया? विपक्ष में थे तो आप क्या, क्या कहाँ ध्यान आकृष्ट करा रहे हैं?
अरे हम तो लगातार ध्यान आकृष्ट कराते हैं, आप सुनने वाले हैं किसी का?
जब विपक्ष में आप थे तो आपको डिमांड करने, जनता ने जवाब दिया उसको स्वीकार करते, यस नहीं एकदम स्वीकार है।
आपके अहंकार को जनता ने जवाब देने का काम किया है, उसका सम्मान कीजिए और ऐसा वैसा जवाब नहीं दिया है।
जनता ने जो जवाब दिया उसको सहज स्वीकार करती है भारतीय जनता पार्टी।
मुख्यमंत्री समेत कई मंत्री हार गए चुनाव, करना होगा ना।
और माननीय हेमंत सोरेन जी मुख्यमंत्री बने हैं तो काम करके दिखाएं, केवल बयान देने से, केवल
देखिए देखिए सबसे बड़ी बात है
हम्म
थिएट करने से जनता की भला होने वाला नहीं है।
कि खनिज संपदा, पूरे देश का जो खनिज संपदा है उसका 40% इस राज्य से राजस्व जाता है और हमको हिस्सेदारी क्या मिलती है?
हम्म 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 हम्म
यानी अगर मोटे तौर पे देखा जाए तो पूरे देश का आधा हिस्सा राजस्व झारखंड से प्राप्त होता है इस देश को।
हम्म हम्म।
तो विकास में हम भागीदारी निभा रहे हैं पूरे देश का, लेकिन हम, हमको जब अपना हिस्सा चाहिए तो हमको उसके लिए कोयला और खनिज संपदा बंद करने की बात करनी पड़ती है।
अरे अभी तो माननीय मुख्यमंत्री का एक महीना ही हुआ है, आप कैसे आप समझ गए कि आपको भागीदारी नहीं मिल रही है?
आखिर क्यों ऐसी स्थिति क्यों हो रही है? हमको वो हिस्सेदारी क्यों नहीं मिल रहा है?
भारतीय जनता पार्टी कहाँ विकास में बाधक है?
हमको हमारा हक अधिकार क्यों नहीं मिल रहा है?
नहीं नहीं, जा करके उन्होंने मुख्यमंत्री जी ने मांगा ट्राइबल यूनिवर्सिटी दे रहे हैं, ट्राइबल म्यूजियम।
अरे मिलेगा, क्यों नहीं मिलेगा?
अरे कमाल है, मजाक बना के रखे हैं।
म्यूजियम दे रहे हैं आप।
अरे म्यूजियम पहले से कई है, ट्राइबल यूनिवर्सिटी की बात कही, आप उसको बजट में शामिल कर सकते थे।
अरे अभी तो एक महीना राजेश जी, अभी तो एक महीना हुई है सरकार की, अभी जब सरकार की
बजट से पहले आपको किस लिए जाके बताया? इसलिए कि बजट में आप उस बात को शामिल करेंगे। आप अगर यहाँ के मुख्यमंत्री की बात नहीं सुनेंगे सिर्फ इसलिए कि डबल इंजन की सरकार नहीं है, तो अब कतई बर्दाश्त नहीं किया जाएगा।
ऐसी कोई बात नहीं है। जितना झारखंड में भारतीय जनता पार्टी जो काम की है अभी तक नहीं हुआ काम, चाहे वो मेडिकल, अरे पब्लिक आप
उसको पब्लिक ने एहतराम किया है और सजा देने का काम किया है।
अच्छा विनोद जी विनोद जी विनोद जी, आप आप जो कह रहे हैं, आप जो कह रहे हैं एकदम
देखिए ना, चाहे मेडिकल कॉलेज हो, चाहे एजुकेशन के मामले में हो।
वो सिर्फ़ बिल्डिंग का निर्माण हुआ है, कहीं मेडिकल कॉलेज नहीं खुला है।
जायज़ एकदम जस्टिफाइड है कि इन रिटर्न कांग्रेस सरकार को क्या मिलता है, झारखंड को क्या मिलता है, जस्टिफाइड है, झारखंड को जो मिलना चाहिए वो नहीं मिलता है। मगर जिस तरह से मुख्यमंत्री ने बयान दिया है, पार्टी भावनाओं से चलती है मगर सरकार संविधान से चलती है, तो क्या माना जाए कि मुख्यमंत्री ने मुख्यमंत्री का वो बयान है धनबाद में दिया हुआ या फिर जेएमएम के कार्यकारी अध्यक्ष का?
नहीं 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 नहीं, आप स्पष्ट तौर पे अगर उनके बयान को सुनेंगे तो पार्टी के कार्यकारी अध्यक्ष भी हैं और इस राज्य के मुख्यमंत्री भी हैं।
हम्म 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 हम्म
और इस राज्य की जनता ने जो जनादेश दिया है, मैंने पहले ही कहा कि उसके कई मायने हैं।
हम्म
इस राज्य की जनता को माननीय मुख्यमंत्री से, हेमंत सोरेन जी से, झारखंड मुक्ति मोर्चा से, गठबंधन से <clears throat> जो उम्मीदें हैं, उस उम्मीद को पूरा करना है और उसके लिए जो हमको चाहिए, जो हमको धन संपदा चाहिए, जो वो हमारे पास नहीं है।
हम्म हम्म
तो हमको अपना हक अधिकार तो चाहिए, हमको अपना हिस्सेदारी तो चाहिए। आखिर हम इस राज्य के लोगों पर कितना बोझ डालेंगे?
जाहिर तौर पर। हम्म हम्म
तो हमको हमारा हिस्सा मिल जाएगा, हम इस राज्य के लोगों की हर जरूरत को पूरा करने का प्रयास करेंगे। और यही भावना उन्होंने अपने संबोधन में वहां लोगों को बताने का, यही भावना उनका उस अपने संबोधन में है।
भावना बताने की। राजेश जी, राजेश जी, एक महत्वपूर्ण चीज ये कि अब तक जो भी सरकारें रही झारखंड में, जो पिछली सरकार रघुवर दास की सरकार रही, उसमें देखा जाता है कि केंद्र में अगर बीजेपी की सरकार है और राज्य में भी तो बहुत फायदा होता है, समन्वय बैठता है, योजनाएं अच्छे से इंप्लीमेंट।
नहीं नहीं, फायदा तो यही हुआ कि पूरा यहाँ पर खजाना खाली हो गया, यही फायदा हो गया।
जी राजेश जी, तो क्या फायदा फायदा हुआ
डबल इंजन, डबल इंजन की सरकार के मायने यही हुए कि दो दो इंजन लगा करके पूरा ढो देना है, ढो दिया इन्होंने, झारखंड से लेकर के दिल्ली पहुंचा दिया।
राजेश जी?
देखिए, जब केंद्र सरकार और राज्य सरकार एक हो तो उसके फायदे भी हैं और उसके नुकसान भी हैं।
हम्म हम्म
नुकसान नीयत के हो के अनुसार होता है।
हम्म
नीयत अगर आपकी खराब है तो आप दोनों मिलकर चोरी करने लग जाएँगे। अगर नीयत सही है तो बिल्कुल राज्य का विकास होगा, लेकिन नीयत सही है कि गड़बड़ है, उसका जनता ने जवाब दे दिया इस चुनाव में।
हम्म
उन्होंने साबित कर दिया जनता ने मतदान करके कि आपने कहीं ना कहीं गड़बड़ी की और आपने डबल इंजन सरकार का गलत फायदा उठाया।
हम्म हम्म
डबल इंजन सरकार की की बात जब से इन लोगों ने शुरू की, वो डबल इंजन से कहीं ना कहीं माल ढुलाई कर रहे थे, कोयला ढुलाई कर रहे थे, यहाँ का, यहाँ के राजस्व की ढुलाई कर रहे थे। आपने देखा होगा लगातार जिस तरह की खबरें आ रही हैं, किसी से छुपेगा नहीं और कुछ भी नहीं छुपेगा। अभी बहुत सारी चीजें बाहर आनी बाकी है। ये सही है कि हम लोग चाहते हैं राज्य के सर्वांगीण विकास के लिए अग्रसर रहते हुए इन लोगों पर कार्रवाई करें।
हम्म
ये हम हम बिल्कुल चाहते हैं कि निगेटिव वे में सरकार नहीं जाए। सरकार ऐसे तरीके से चले ताकि हम राज्य के विकास को एक तरफ लेके चले और एक तरफ जिन लोगों ने पांच वर्षों में इस राज्य को लूटने का काम किया है और
हम्म
मधु कोड़ा के समय में किसने लूटने का काम किया?
जो भाषण देने का काम करते हैं, जो भाषण देने का काम करते, आपने छह साल में क्या किया?
आप लोगों ने क्या किया जब मधु कोड़ा की यहाँ सरकार थी? आपने लूटा कि ना? बहुत कुछ किया।
आपने छह साल में मधु कोड़ा जी का क्या किया?
यार बहुत कुछ क्या किया? आपने लूटखंड बना दिया।
आपने मधु को छह साल
चिदम्बरम चिदम्बरम जी वित्त मंत्री देश के इतने बड़े वित्त मंत्री आज तक
जी ज़ाहिर तौर पर जिस तरह से राजेश जी कह रहे हैं कि बदले की
आ, आपके वित्त
इतिहास में जेल
भावना से
मंत्री मुख्यमंत्री
नहीं गया।
कार्रवाई नहीं
सब जेल
वो जेल
होगी,
जाएंगे।
कैसे चले गए?
मगर उन लोगों ने
अरे जेल
आप चिंता
जो
जाएँगे।
मत कीजिए।
अरे
करप्शन में इन्वॉल्व है
आपके
चिंता नहीं कीजिए।
उनको ये सरकार
हमारे
सोनिया जी से लेकर
नहीं बख्शेगी।
हमारे वित्त मंत्री
राहुल गांधी तक जी ने
राजेश जी, हम हम
आपके
के ऊपर केस ऐसा क्या
हम वापस,
आपके जो गृह मंत्री
बात करते राजेश जी?
मनोज जी, हम हम वापस, राजेश जी,
हैं जेल से बाहर होके आए हैं,
बाहर से हाँ चिदम्बरम जी देश के
हम वापस इस चर्चा में लौटेंगे।
बिल्कुल जेल से बाहर होके आए हैं।
वित्त मंत्री इतिहास में पहली बार किसी वित्त मंत्री ने जेल जा करके और वापस लौटा बेल पे है।
आप ये मत भूलिए गृह मंत्री, ओहो, आप जब जब आपके वो गुजरात में मंत्री हुआ करते थे और सब कुछ हुआ तब जेल गए हैं। आप ये मत बोलिए गृह मंत्री पहले भी जेल गया है।
राजेश जी, हम ब्रेक ब्रेक का वक्त है।
अरे वही तो मैं कह रहा हूँ, इसलिए इस तरह की बातें।
मनोज जी, ब्रेक से हम लौटेंगे तो चर्चा को आगे बढ़ाएंगे और यहां पर हम धन्यवाद करेंगे विनोद पांडे जी को, उन्होंने अपना कीमती वक्त हमें दिया, वक्त की कमी है इसलिए वो हमसे विदा लेंगे। राजेश जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया और बाकी मेहमान राजेश ठाकुर जी, मनोज जी और हमारे सहयोगी ऋषिकेश हमारे साथ बने रहेंगे। हम ब्रेक से जब लौटेंगे तो चर्चा इनके साथ जारी रहेगी। स्वागत है आप सभी का ब्रेक के बाद। तो अपनी इस खास पेशकश में हम बात कर रहे हैं सीएम हेमंत सोरेन की चुनौती की और हमारे साथ दो खास मेहमान हैं, हमारे साथ राजेश ठाकुर जी हैं और हमारे साथ डॉक्टर मनोज कुमार हैं। हमारे दो सहयोगी भी हमारे साथ, हमारे साथ ऋषिकेश दिल्ली से हमारे साथ मौजूद है लाइव और अजय लाल हमारे साथ रांची से मौजूद है। ऋषिकेश का रुख करते हैं। ऋषिकेश, जिस तरह से आज झारखंड की सियासत की आवाज, गूंज, धमक, जो भी नाम आप दे लें, दिल्ली में सुनाई दिया, धरना भी हुआ है और उसके बाद हेमंत सोरेन ने जिस तरह से धनबाद में जो बयान दिया है उसको, उसकी प्रतिक्रिया भी आई है। किस रूप में आज हलचल रही झारखंड की वहां पर?
देखिए, मुख्यमंत्री के उस बयान को अभी भी लोग बता रहे हैं कि एक चुनावी मोड में है। अभी भी मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को लग रहा है कि वो चुनावी मैदान में है और उन्हें कोई चुनाव लड़ना है, और ऐसी कोई बात नहीं है।
हम्म
बतौर मुख्यमंत्री बयान देने की वो ज़रूरत नहीं है। आरक्षण खत्म करने की बात हो रही थी, आरक्षण कौन खत्म कर रहा है, किससे खत्म कर रहा है, और कोयला क्यों रोकेंगे, या फिर जो वहाँ की माइंस हैं वो या मिनरल्स है उसको क्यों रोकेंगे, इसको बात करने का तरीका अलग हो सकता था, लेकिन ये स्पष्ट है जो राजनीतिक तौर पे बहुत सारे सांसदों से बीजेपी से बात हुई या जो वहाँ जो झारखंड के जानकार हैं, तो दो चीज़ें स्पष्ट है कि धनबाद में मुख्यमंत्री ने बयान जो दिया वो अभी भी चुनावी मोड की तरफ संकेत कर रहा है।
हम्म हम्म हम्म।
लग रहा हो कि झारखंड मुक्ति मोर्चा को वहाँ कोई चुनावी चुनाव लड़ना हो और चुनावी मैदान वो सभा को संबोधित कर रहे हैं।
हम्म।
हालांकि उनका स्थापना दिवस था और राजनीतिक मंच भी था। दूसरा इस बयान के साइड इफेक्ट ये बताए जा रहे हैं कि अगर इस तरीके के हालात रहे, चाईबासा के नरसंहार का हवाला दिया जा रहा है, लोहरदगा में प्रशासन का हवाला दिया जा रहा है और साथ ही साथ इस तरह के बयानबाजी को, तो उससे जो एक बड़ा फर्क पड़ेगा वो निवेश का फर्क पड़ेगा।
हम्म। हम्म।
ऐसा कोई माहौल नहीं बनेगा जिससे कि कोई इन्वेस्टर, बड़ा इन्वेस्टर बाद में आकर झारखंड में निवेश करे।
हम्म।
और अगर निवेश नहीं होगा तो फिर वही सवाल होगा कि बीजेपी का जो मोमेंटम ऑफ झारखंड था, जिसको लेकर हम लोग लगातार करप्शन का सीरीज चला रहे हैं या जो सबसे बड़ा फेल्यूर साबित हुआ, तो फिर यही इसी रास्ते पर हेमंत सोरेन की भी सरकार है।
हम्म।
अगर निवेश नहीं होंगे तो फिर उन घोषणाओं का क्या जो कांग्रेस और जेएमएम ने किया है, घर घर नौकरी कैसे देंगे, बेरोजगारी भत्ता कैसे देंगे, किसानों का कर्ज कैसे माफ करेंगे, अब जो एमएसपी जो धान का वो पच्चीस सौ रुपया क्विंटल कैसे देंगे।
हम्म।
तो ये वैसे सवाल है जो करना है उन्हें। और अभी तक सरकार में अगर सरकार कह रही है कि वो करप्शन मुक्त, जब मुख्यमंत्री कहते हैं कि करप्शन मुक्त मिस्टर, खास करके क्लीन झारखंड बनाना है, तो क्लीन झारखंड बनाने के लिए एंटी करप्शन ब्यूरो में अभी आठ या नौ संभवतः मजिस्ट्रेट के पद खाली हैं। और जो प्रक्रिया है शारिफ, वो अगर कोई करप्शन में पकड़ा जाता है, कोई अधिकारी पर चार्ज होते हैं या रंगे हाथ पकड़ा जाता है, तो मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया जाता है।
हम्म।
मजिस्ट्रेट उसमें बतौर गवाह होते हैं, लेकिन मजिस्ट्रेट है ही नहीं, तो फिर वो केस कैसे फाइल होगा, एफआईआर के बाद क्या उसकी प्रोसीडिंग होगी। तो ये सवाल है जो करने हैं। और अभी तक बीते एक महीने सा वक्त, ज़्यादा वक्त बीत गया, और जिस तरह से मुख्यमंत्री कह रहे हैं, खास करके कल धनबाद में जो उन्होंने संबोधन किया है, वो कम्प्लीटली लग रहा था कि कोई चुनावी संबोधन है, कोई चुनावी कार्यकर्ता को संबोधन कर रहे हैं, उन्हें वोट बैंक की राजनीति करनी है, लेकिन ऐसा नहीं दिख रहा है।
हम्म।
सिर्फ और सिर्फ बतौर एक मुख्यमंत्री होने के नाते इन बयानों की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उन्हें बहुत सारे काम करने जो हम लोग बार बार कह रहे हैं, और सरकार कैसे उसको पूरा करेगी ये बड़ा सवाल है।
हम्म।
कि अगर वो रास्ता बीजेपी के लीग पर ही चलने को तैयार है और जिस बूते उन्हें वोट मिला है, झारखंड मुक्ति मोर्चा ने पहली बार तीस सीटें जीती है, सभी वर्गों का समर्थन मिला है, कांग्रेस ने अब तक का सबसे शानदार सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया है और लोगों की उम्मीदें हैं।
हम्म।
अगर लोगों की उम्मीदों के मुताबिक आप काम नहीं कर पा रहे हैं और अलग अलग राजनीतिक मुद्दों की तरफ अपना ध्यान भटका रहे हैं, तो इससे नुकसान तो राज्य के हित का है।
हम्म।
रहा सवाल की ये वाजिब मांग भी है कि कोल में बहुत सारे जो चाहे वो जीएसटी का मामला हो या बकायेदार का मामला हो, ये सच बात है कि चालीस फीसदी मिनरल्स जो खास करके रेवेन्यू है वो झारखंड से आता है, महाराष्ट्र के बाद दूसरा स्थान है। और सीसीएल का देखिए कि वहाँ मुख्यालय नहीं है, कोलकाता है। तो ये वाकई में वाजिब सवाल है, लेकिन इन सवालों के जवाब किसी भी सरकार के पास नहीं है।
बीजेपी के पास अपने तर्क हैं, कांग्रेस के पास अपने तर्क हैं, झारखंड मुक्ति मोर्चा के पास अपने तर्क हैं, लेकिन मुख्यमंत्री के बयानों को बीजेपी राजनीतिकरण कर रही है। यहाँ संसद भवन में के परिसर में गांधी मूर्ति के बाहर धरना, फिर एनआईए से जांच की मांग, सीबीआई से जांच की मांग, ये सब इस बात की ओर संकेत कर रहे हैं कि सरकार की मंशा दूसरी तरीके।
जी, जाहिर तौर पर बीजेपी को मुद्दा मिला है और बीजेपी इसको खोना नहीं चाहती इस मुद्दे को। और साथ ही साथ बैक टू बैक कहा जाए कि चाईबासा नरसंहार के बाद हेमंत सोरेन का इस तरह का बयान आ गया तो बीजेपी को बल मिल गया आंदोलन को। अजय लाल भी हमारे साथ रांची से जुड़े हुए अजय जी, जिस तरह से ऋषिकेश बता रहे हैं जो मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने धनबाद में जो बयान दिया है उसके क्या मायने दिल्ली की सियासत में निकाले जा रहे हैं, सांसद किस रूप में देख रहे हैं, उस पर किस तरह से राजनीति हो रही है, झारखंड में किस तरह की हलचल देखने को मिल रही है, क्या कुछ झारखंड से निकल के आया है?
सारी जिस मुद्दे को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने उठाया है, ये राज्य की जरूरत है।
हम्म
इस मुद्दे पर पहले से ही पहल किया जाना चाहिए।
हम्म
तारीफ करनी पड़ेगी सूबे के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की, जिन्होंने देर से सही इस मुद्दे को उठाया है।
हम्म
देखिए, कई तरह के बातें सामने आती है। आप छोटा सा उदाहरण ले लेंगे, गोड्डा में जो पावर प्लांट बन रहा है उसकी बिजली कहाँ जाएगी, किसको जाएगी? पूरी की पूरी बिजली बांग्लादेश को बेची जानी है। 2600 मेगावाट बिजली। धूल किसके हिस्से में आएगा?
हम्म
झारखंड के हिस्से में। जमीनें किसकी गई? रैयत की जमीनें गई। झारखंड को क्या मिलेगा? कुछ भी नहीं। ये तमाम मुद्दों पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने यदि आवाज उठाई है तो मुझे लगता है कि यहाँ के जो तमाम राजनीतिक दल हैं, चाहे वो भारतीय जनता पार्टी हो, आरजेडी हो, कांग्रेस के लोग हैं, ये पार्टी हित से अलग उठकर राज्य हित में इस मुद्दे पर और बहस की जानी चाहिए कि हमारे झारखंड हिस्सा है, पूरा का पूरा जो चाईबासा का इलाका है सारिक, आप जब जाएंगे जरमुंडी, माफ कीजिएगा, पूरा कोलावेरी होते हुए जो सारंडा के जंगल का हिस्सा है, आप यकीन नहीं करेंगे, पेड़ के पत्तों पर तीन तीन इंच का लेयर कोयले के कालिक से और धूल से जमा हुआ मिलता है।
हम्म हम्म
पेड़ बिल्कुल सूखते जा रहे हैं, पूरा का पूरा धूल, पूरा का पूरा एक तरह से कहे कि विस्थापन झारखंड के हिस्से में आता है और रॉयल्टी जो मिलती है उसमें तमाम तरह के देर तो होती है, जो वाजिब हिस्सा है झारखंड का वह भी नहीं मिल पाता है।
वो नहीं मिल पाता।
तो मुख्यमंत्री की इस नीयत की तारीफ की जानी चाहिए। मुझे लगता है कि अन्य दल के लोगों को भी आगे आकर कम से कम राज्य हित के इस मुद्दे पर बहस करनी चाहिए।
हम्म हम्म
और सही कहा हेमंत सोरेन ने कि आप पूरी तरह से निजीकरण करेंगे चीजों को, झारखंड के लोग, राज्य के लोग आखिर जाएंगे कहाँ, कहाँ उन्हें नौकरी मिलेगी?
हम्म।
तो यदि कोयला खदान से यहाँ से कोयला जाता है तो आप ज्यादा रॉयल्टी दें, वहां आरक्षण होना चाहिए। तमाम कोयला कंपनियों में एक दो स्कूल आप चला देंगे जिसमें 20-25 बच्चे पढ़ते हैं और ये कहेंगे कि हम कोयला निकालते हैं क्योंकि बच्चों का भविष्य संवारते हैं। ऐसे फार्मूले।
जी, जाहिर तौर पर जाहिर तौर पर अजय जो पॉइंट्स आपने रखे हैं वो पॉइंट्स बहुत वैलिड है और जस्टिफाइड है कि झारखंड के हिस्से में क्या आता है, ये एक बहुत बड़ा सवाल है और इस सवाल पर हर किसी को सोचना चाहिए। वक्त एक छोटे से ब्रेक का, जब ब्रेक के बाद आएंगे तो हमारे दो सहयोगी हमारे साथ जुड़े थे, दिल्ली से ऋषिकेश और रांची से अजय लाल। दोनों की राय भी अलग अलग आई है और इन्हीं दोनों की राय पर हम चर्चा करेंगे राजेश जी से और डॉक्टर मनोज से। जल्द हाजिर होते हैं।
स्वागत है आप सभी का। ब्रेक के बाद तो अपने इस खास पेशकश में हम बात कर रहे हैं सीएम की चुनौती की, और इसको लेकर हमने अपने दो सहयोगियों का रुख किया था, ऋषिकेश का दिल्ली से और अजय लाल जो रांची से हमारे साथ जुड़े थे। उनको उन दो अलग अलग राय आई है। रुख करेंगे पहले डॉक्टर मनोज का। डॉक्टर मनोज, जिस तरह से ऋषिकेश ने बताया कि अभी चुनावी मोड में हेमंत सोरेन नजर आ रहे हैं, मैं साफ देख पा रहा था कि आपके चेहरे पर मुस्कुराहट आ रही है, आप भी जस्टिफाई कर रहे थे उनकी बात को। किस रूप में आप देख रहे हैं, क्या सिर्फ यही है? क्योंकि अब अगर ये चुनावी मोड वाला बयान है तो इसको पॉजिटिव सेंस में भी लेना चाहिए कि अभी भी जी हम्म
ये मेरा मानना है केवल भाषण देने से और भावनाओं के साथ खेलने से, जनता को भावना में बहाने से विकास नहीं होने वाला है।
हम्म हम्म हम्म
आप देख लीजिए, जब से माननीय हेमंत जी संभाले हैं कुर्सी मुख्यमंत्री का, एक महीना से दो चार पाँच दिन ज्यादा हो रहा है, तीन चार उदाहरण मिल गए देखने के लिए कि क्या स्थिति होगी राज्य की।
हम्म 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 हम्म
आदिवासी, मूलवासी, जल जंगल जमीन के तो लगातार ये लोग बात करते हैं, आंदोलन भी किए।
हम्म
अभी साथ हमारे आदिवासी निर्दोष भाइयों का जो निर्मम हत्या हुआ, क्या की सरकार उनके परिजनों के लिए कुछ व्यवस्था की क्या?
हम्म हम्म
कुछ नहीं की। लोहरदगा में क्या हुआ, गिरिडीह में क्या हुआ, लगातार घटनाएं घट रही है। अब देख लीजिए क्या हो रहा है, राज्य का स्थिति क्या है। इसलिए भाषण देना, आवेश में कुछ बोल देना, भावना में बह के कुछ बात कह देना, जनता ने जो जनादेश दिया है, काम करके दिखाइए जनता को।
हम्म
जो काम नहीं हुआ उसको पूरा कीजिए। केवल आरोप प्रत्यारोप करने से हमको नहीं लगता है कि विकास होगा।
खाली खजाने के साथ काम करे मनोज जी, खाली खजाने के साथ काम करे सरकार खाली खजाने के साथ काम करे।
जी, खाली खजाना हो गया तो जनता के काम में ही खाली खजाना हो गया, कोई ले गया क्या?
हम्म हम्म
जनता के हित में ना खजाना खाली हुआ, जनता के काम में खजाना खाली हुआ।
हम्म
ऐसा तो नहीं खजाना कोई ले गया, कोई ले गया तो आपकी सरकार है, आप जांच करवाइए, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा।
हम्म हम्म
कौन पीछे हटता है आपके?
दो दो मामले पहुंच गए एसीबी और हाई कोर्ट।
अरे पहुंच गए तो मैं कहाँ कह रहा हूँ कि उसमें कोई बात है, पहुंच गया है, जांच होगी, जांच में जो दोषी पाए जाएंगे वो जो कानून सम्मत जो कार्रवाई होगी होगा, उससे पीछे कहाँ कौन हट रहा है।
हम्म हम्म
लेकिन केवल भावनात्मक बयान दे करके और जनता का जो आप सिंपैथी लेना चाहते हैं, वैसे विकास नहीं होगा।
हम्म
सतह पे उतार कर जो भारतीय जनता पार्टी एन के या किसी कारण से कोई काम नहीं कर पाई तो काम करके दिखाइए ना जनता के हित में।
काम करके दिखाए। राजेश जी, दो मामले, चाईबासा बहुत दुखद मामला है, ऐसी घटनाएं नहीं होनी चाहिए। लोहरदगा में जो हुआ वैसी घटनाएं भी नहीं होनी चाहिए। पर आप पर अब बीजेपी को ये दो मुद्दे मिल गए हैं, नहीं लग रहा कि विकास की बात होनी चाहिए, विकास की तरफ बढ़ना चाहिए, विपक्ष को विपक्ष की भूमिका में नहीं रहना चाहिए, झारखंड के विकास की भूमिका में रहना चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए?
गिरिडीह में हुआ।
देखिए, पहले तो मैं ऋषिकेश जी का धन्यवाद करूंगा कि उन्होंने कहा कि हेमंत सोरेन जी चुनावी मोड में है।
हम्म हम्म हम्म
ये ठीक है कि चुनाव में आदमी बातें करता है और उसके बाद भूल जाता है। ये भारतीय जनता पार्टी नहीं है कि चुनाव में कुछ बोलेंगे, चुनाव के बाद कुछ बोलेंगे।
हम्म
चुनाव में जो कहा है सो वही बात अभी तक कह रहे हैं और निश्चित रूप से उन उन सारी चीजों के लिए एक मुख्यमंत्री हैं और एक तरफ वो कार्यकारी अध्यक्ष भी है झा झामुमो के, और जनता के भावनाओं के आ, पर, के आधार पर अगर वो बात कर रहे हैं तो कहीं उसमें कोई गलत बात नहीं है।
हम्म
और वो झारखंड के हित की बात कर रहे हैं, आवेश में कर रहे हैं या भावावेश में कर रहे हैं, बात तो कर रहे हैं, इस बात को ध्यान रखना चाहिए।
हम्म हम्म
पहले जो चलता था कि सिर्फ अहंकार सर चढ़ के बोलता था और अपने लिए बातें की जाती थी या उद्योगपतियों के लिए बातें की जाती थी, पहली बार इस बार जनता के लिए बातें हो रही है। तो जो उद्योगपतियों के नुमाइंदे हैं, नुमाइंदे के रूप में सांसद हैं, वो लोग इस चीज का विरोध करेंगे।
हम्म
आज उनको संसद भवन में बैठना पड़ रहा है तो उनको वो दिखाई दे गया कि वहां पर बिल्कुल निर्मम हत्या हुई है और उसके लिए हम सबको शर्मिंदा भी होना चाहिए।
हम्म
ये सारी बातें ठीक है, लेकिन इस बात को भी मानना चाहिए। वहां नारे लगा रहे थे लोग संसद में कि लाठी गोली की सरकार।
हम्म
अरे लाठी गोली कहां चल गई भाई?
हम्म
लाठी गोली तो आपके समय में चलती थी, जब गोला में गोली कांड हुआ, आप खूंटी में गोली कांड हुआ, आपको वहां लाठी चार्ज हुआ पतरातू में, तो वो बातों को अब नारे लगा रहे हैं। अरे नारा लगाना था तब जब मुख्यमंत्री रघुवर दास जी थे तब इन सांसदों के मुंह में पट्टी बंधी हुई थी।
हम्म
और देखिए जो चाईबासा के हालात हैं, चाईबासा पे हमारी रिपोर्ट आई है और जिस तरह के हालात पिछले पांच वर्षों में बनाए गए हैं उसका ये नतीजा हुआ है।
हम्म
पिछले पांच वर्ष सांसद कौन था? पिछले पांच वर्ष सांसद तो गिलुआ साहब थे, भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष।
हम्म
वो वो कहां थे, वो क्या कर रहे थे? शासन प्रशासन की बात है, अभी हमने कोई बदलाव नहीं किया है।
हम्म
जब शासन प्रशासन बदलेगा और जब सारी चीजें रूट पे आएंगी तो निश्चित रूप से सुधार होगा। और जो इन लोगों ने पांच वर्षों में इस राज्य की हालत बद से बदतर कर दी है उसको सुधारने में अरे पांच महीने तो समय लगेंगे कम से कम।
हम्म
अरे आपने पांच साल में बर्बाद करने में लगाया है, पांच महीने हमको आबाद करने में तो लगाने दीजिए, फिर देखिएगा क्या होता है।
अब डॉक्टर मनोज साहब, राजेश राजेश जी जी
ये सांसद महोदय जो बोल रहे हैं, ये ये पोद्दार साहब,
राजेश जी से मैं सिर्फ इतना पूछना चाहता हूँ,
हाँ
पोद्दार साहब को जरा सा ये हो जाने दीजिए। अभी ये जो नाली गली पेयजल this that हो रहा है, इन सारी बातों का जांच होने हो जाने
हम्म
राजेश जी से मैं एक चीज जानना चाहता हूँ, राजेश जी से मात्र मैं एक चीज जानना चाहता हूँ, एक बात ये बताऊं कि जिस तरह से माननीय गुरुजी ने घोषणा किया कि
दीजिए, सभी लोगों को पता चल जाएगा किस तरह नगर विकास में गड़बड़ी हुई है और किसमें कौन कौन लोग शामिल हैं।
हम्म
1932 के खतियान पे यहाँ का बनेगा स्थानीय नीति।
हम्म हम्म
सहमत है क्या? क्यों नहीं बोल रहे हैं? उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान की बात करते कांग्रेस आरजेडी चुप है। कितने गरीब गुरबा के पास जो यहाँ हल चलाने वाले, खेत जोतने वाले, घास काटने वाले, किनके पास खतियान है उन्नीस सौ बत्तीस का, उसको कैसे वेरीफाई करेंगे? ये बताए, ये सहमत है कि नहीं?
गुरुजी गुरुजी राज्य के सर्वमान्य नेता हैं, उन्होंने अपनी बात कही है और उनके बाद उन, उनके, अरे उनके बातों पर विचार किया जाएगा, उनके बातों पर विचार किया जाएगा।
कुछ बोल ही नहीं रहे। नहीं आपका क्या सहमति है? सम्मान तो मैं भी कर रहा हूँ, मैं भी कर रहा हूँ कि मानिए
फिर माननीय हेमंत सोरेन जी ने चौसठ का के खतियान की बात की, आप उसकी बात नहीं कर रहे हैं, आप उसकी भी बात कीजिए ना।
नहीं, आप कैसे वेरीफाई करें? मैं उसका भी बात कर रहा हूँ, लेकिन आप तो साइलेंट है, उस मामले पे कहीं बात नहीं कर रहे हैं।
जब गठबंधन की सरकार है, आप निश्चिंत रहिए, आप निश्चिंत
हम लोग निश्चिंत हैं।
मन, मन, मनोज जी मनोज जी जिस तरह से केंद्र में केंद्र में जब आपकी सरकार प्रचंड बहुमत से आई तो यही कहा जा रहा था कि साठ साल में देश बिगाड़ा गया उसको सुधारने में थोड़ा वक्त लगेगा।
रहिए, आपको कहीं जाने और घबराने की ज़रूरत नहीं है।
राजेश जी ने वही लाइन पकड़ा कि पांच साल में आप लोगों ने जो बिगाड़ा थोड़ा वक्त लगेगा पटरी में लाने को।
अरे बहुत जो हालात थी पूरे देश में, आज देख लीजिए हालात क्या है, कितना चेंज हुआ है, कितना चेंजिंग हुआ है।
आज देख लीजिए हालात क्या है, देश में हर आदमी सशंकित है कि क्या होगा, आ, सड़क से निकलेंगे घर पहुंच पाएंगे कि नहीं पहुंच पाएंगे।
अरे देखिए हर आदमी क्या, आप एक महीना की बात कीजिए ना, जब एक महीना की सरकार में कितना एग्जाम्पल हो, कल ही देखा कि इनको बच्चा एक डेथ कर गया, उसके लिए उनको कोई एम्बुलेंस नहीं मिला सिसाई में है।
अरे कुत्ते बच्चे कुत्ते बच्ची को नोच खाए थे, शायद भूल गए आप ओडीएफ के चक्कर में।
अरे ऐसा नहीं कहिए, अभी एक महीना में देखने को मिल गए, कई उदाहरण अभी देखने को मिलेंगे।
कोडरमा में ऐसे कई उदाहरण हैं, इस राज्य में 25 लोग भूख से मर गए और आप बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं एक महीने में।
अभी एक महीना, अब एक महीने में सारा कुछ पता चल गया, तीन तीन घटनाएं तो हो गई अभी तीन महीना में।
अरे आपने जिस तरह की व्यवस्था बनाई हुई थी उसमें अभी और घटनाएं होंगी।
कहाँ व्यवस्था बनाई? आपकी सरकार है,
आप
तो राजेश जी को
आपकी
एक बार
कांग्रेस
व्यवस्था है, आपकी
व्यवस्था को बदलने दीजिए, फिर
कांग्रेस के कार्यकारी
व्यवस्था है, आपकी सरकार
देखिएगा
अध्यक्ष का कहना है
है,
कैसे कानून अपना
कि अभी हालात
क्या होगा कुछ नहीं
काम
को पटरी में
होगा।
करता है।
लाने के लिए थोड़ा
इकबाल से
कानून के राज
वक्त
कानून
यहाँ समाप्त
लगेगा।
इकबाल से चलता है।
हो गया जब से भारतीय जनता पार्टी की यहाँ सरकार थी।
आरोप प्रत्यारोप का दौर जारी है। इस महत्वपूर्ण चर्चा को आगे भी हम बढ़ाएंगे, मगर यहाँ रुक रहे एक छोटे से ब्रेक के लिए हम जल्द हाजिर होते हैं। स्वागत है आप सभी का ब्रेक के बाद। तो अपनी इस खास पेशकश में बात कर रहे हैं सीएम हेमंत सोरेन की चुनौती की, और अब वक्त की कमी इसलिए हम फाइनल कमेंट्स लेंगे। पहले हम अपने गेस्ट जो स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं उनसे फाइनल कमेंट लेते हैं। राजेश जी, फाइनल कमेंट अगर बात की जाए, जिस तरह से हेमंत सोरेन ने कहा है और विनोद पांडे जी हमारे साथ जुड़े थे, उन्होंने कहा कि हर हाल में जो कहा है उसको इंप्लीमेंट किया जाएगा, अगर हमें हमारा हिस्सा नहीं मिलता तो किसी भी शर्त पर यहां से मिनरल्स को नहीं ले जाने दिया जाएगा। फाइनल कमेंट आपका।
देखिए, जनता की भावना को ध्यान में रखें मुख्यमंत्री जी ने बयान दिया है और मुख्यमंत्री जी झामुमो के कार्यकारी अध्यक्ष होने के साथ साथ मुख्यमंत्री भी हैं।
हम्म
उन्हें ये पता है और उनको ये पता है कि हमने क्या मांगना है और हमने क्या रोकना है और हमें कैसे लेना है, क्योंकि राज्य के, के अधिकार हैं, उसको तो लेना ही पड़ेगा।
हम्म हम्म
और जिस तरह से राज्य को छला गया इस बजट में, केंद्रीय बजट में, उससे वो कहीं ना कहीं आहत भी हैं कि एक तो हमारा बजट में जो हम मांग करते हैं हमें देते नहीं हैं, ऊपर से जो जो हमारे पास संसाधन है उसकी लूट जारी है।
हम्म
तो उन्होंने जनभावना के अनुरूप बात की है और उसका आप और हो सकता है भारतीय जनता पार्टी के लोग स्वागत न करें, लेकिन आम जनता स्वागत कर रही है। और हम निवेश के उसमें नजरिए से सब कुछ नहीं देखेंगे, पहले जनता केंद्र बिंदु में होगी, उसके बाद निवेश होगा, उसके बाद उद्योगपति होंगे, सारे लोग होंगे।
हम्म जनता हम्म
जनता ही नहीं रहेगी तो उद्योग लगा के क्या करेंगे?
हम्म हम्म हम्म
हम लोग उस विचारधारा के लोग हैं, सभी लोगों को साथ लेके चलने की कोशिश करते हैं। और उद्योगपति का उद्योगपति का जो मामला है उद्योगपति के हिसाब से देखा जाएगा, सिर्फ उद्योगपति के को लूटने के लिए झारखंड कतई नहीं दिया जाएगा।
मनोज जी, बहुत प्रैक्टिकल बात इन्होंने कही है, प्रायोरिटी जनता होगी।
निश्चित रूप से जनता सर्वोपरि है, लेकिन दुर्भावना से ग्रसित होकर के कोई बयान नहीं देना चाहिए।
हम्म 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 हम्म
और माननीय मुख्यमंत्री जी को जनादेश मिला है जनता के हित में, राज्य के हित में, गरीबों के हित में काम करना चाहिए और काम करके दिखाना चाहिए कि झारखंड मुक्ति मोर्चा का कथनी और करनी में कोई अंतर नहीं हो, यह साबित करके दिखाना चाहिए, न कि थ्रेट करना चाहिए कि मैं मिनरल्स नहीं जाने दूंगा।
हम्म हम्म हम्म
ये अशोभनीय है।
ऋषिकेश जी, फाइनल कमेंट आपसे भी लेना चाहेंगे इस पूरी चर्चा पर, किस रूप में आप देख रहे हैं, क्योंकि राजेश ठाकुर जी ने, जिन्होंने आपका धन्यवाद भी किया, आप मुस्कुरा रहे थे आ, उस वक्त मैंने आपको देखा, आ, उन्होंने कहा है कि जनता को पहली प्रायोरिटी में रखकर उसके बाद ही किसी चीज पर चर्चा की जाएगी, किसी भी चीज पर बात की जाएगी।
शारिफ देखिए, जनता तब आती है जब सामने के रास्ते बंद हो जाते हैं और असली लड़ाई जो है इस बयानबाजी के पीछे वो बजट जो पेश हुआ है उसमें कोल में एफडीआई की एंट्री है।
हम्म हम्म हम्म
एफडीआई कोल में 100 परसेंट निवेश कर सकती है, इस तरीके का बजट का प्रावधान है।
हम्म हम्म
आप हम जानते हैं झारखंड को कवर करने वाले कि कोल का क्या खेल है और उसमें कौन-कौन से बड़े-बड़े तरीके से चीज़ें होती है।
हम्म
तो एफडीआई इतना आसानी से नहीं हो और बाद में उसमें राज्य सरकार का भी सहभागिता, हालांकि कोल में राज्य सरकार की जो भागीदारी है वो न के बराबर होती है, जो भी होता है केंद्र से तय होता है, प्रशासनिक मसलों को छोड़ दिया जाए तो।
हम्म हम्म हम्म
तो ये सिर्फ और सिर्फ एफडीआई की एंट्री की वजह से ही आमने सामने की लड़ाई है केंद्र और राज्य के बीच में, और ये टकराव धीरे धीरे बढ़ेगा जिस तरीके के हालात हैं और जिस तरीके के राजनीति चल रहे हैं झारखंड में, और उसका फिर एक बार नुकसान हमारे आप जैसे जनता को उठाना पड़ेगा, क्योंकि झारखंड की जनता ने मोमेंटम ऑफ झारखंड देखा है, तो नौकरी और बेरोजगारी भत्ता के इंतजार में भी वो वहाँ के लोग हैं, युवा हैं।
हम्म हम्म
और रोजगार रोजगार को लेकर है। अब ये कितना होगा, कैसे होगा, नहीं होगा, वक्त बीतते देर नहीं लगती है।
हम्म।
2024 में फिर जब ये जनता के बीच जाएंगे और हम लोग रिपोर्टिंग करेंगे तो यही सब सवाल होंगे और इन्हीं सब से राय लेंगे। तो जनता की प्रायोरिटी समझना अब राज।
जी, जाहिर तौर पर, जाहिर तौर पर चीजें सामने आ जाएंगी। अजय लाल आपके पास अब नहीं आ पाएंगे, आपसे हम माजरत चाहेंगे, माफी चाहेंगे क्योंकि वक्त की हमारे पास कमी है। इस प्रोग्राम को अब समाप्त करने का वक्त आ गया है। राजेश जी आपका बेहद शुक्रिया, आप इस महत्वपूर्ण चर्चा में लगातार हमारे साथ बने रहे। डॉक्टर मनोज आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, अजय जी आपका शुक्रिया, ऋषिकेश आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आप लगातार इस महत्वपूर्ण चर्चा में हमारे साथ बने रहे। तो मेरे साथ फिलहाल इस खास पेशकश में इतना ही। देखते रहिए News11 Bharat.
News11 सच है तो दिखेगा।